आज हम बात करने वाले हैं, अगर आपकी Jio के सिम का Net Nahi Chal Rha Hai तो इस प्रॉब्लम को कैसे ठीक करें। तो Jio की सिम का अगर नेट काम नहीं कर रहा है तो इस प्रॉब्लम को ठीक करने के लिए आप अपने फ़ोन में सेटिंग्स को ओपन करिए। सेटिंग्स को ओपन करने के बाद एक ऑप्शन आएगा SIM card and mobile network या फिर SIM card and mobile data, इस पर आप क्लिक करिए। क्लिक करके ऐसा पेज आपके सामने आएगा। अब यहाँ पर अगर आपके सिम वन में Jio की सिम है तो सिम वन पर क्लिक करिए। अगर आपकी Jio के सिम सिम टू में है तो सिम टू पर क्लिक करिए। हमारी सिम वन में Jio की सिम है तो सिम वन पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद आपको मिलेगा नीचे एक्सेस पॉइंट नेम्स का ऑप्शन, इस पर आप क्लिक करिए। क्लिक करने के बाद नीचे आएगा एक रीसेट का ऑप्शन या फिर आपके फ़ोन में रीसेट टू डिफ़ॉल्ट का ऑप्शन आ सकता है, इस पर आप क्लिक करिए। रीसेट डिफ़ॉल्ट एपीएन सेटिंग्स आपको शो होगा कंप्लीटेड। उसके बाद बैक आइए। अब प्रेफर्ड नेटवर्क टाइप या फिर नेटवर्क मोड का एक ऑप्शन आएगा, इस पर आप क्लिक करिए। क्लिक करके आपके फ़ोन में तीन से चार ऑप्शन आ सकते हैं, तो आप फोर जी या फिर प्रेफर एल टी ई वाले ऑप्शन को सेलेक्ट करिए और उसके बाद बैक आइए। बैक आने के बाद नीचे मोबाइल नेटवर्क पर क्लिक करिए। क्लिक करके ऑटोमेटिकली सेलेक्ट नेटवर्क आपका बाय डिफ़ॉल्ट चालू होगा, तो इसे आप बंद करिए। बंद करेंगे तो नीचे नेक्स्ट का ऑप्शन आएगा, नेक्स्ट पर क्लिक करिए, ओके पर क्लिक करिए, उसके बाद फिर से ओके करिए। अब थोड़ा सा वेट करिए, ये सर्चिंग लेगा। अब उसके बाद ये Jio four G automatically detect कर लेगा या फिर सेलेक्ट कर लेगा। अब उसके बाद ऑटोमेटिकली सेलेक्ट नेटवर्क को आप चालू करिए। चालू करके बैक आइए। अब उसके बाद नीचे वोल्टी ई या फिर यूज़ वोल्टी ई अगर चालू नहीं है तो इसे चालू करिए। अब बैक आइए फिर से। अब यहाँ पर एक ऑप्शन आएगा डिफ़ॉल्ट डेटा सिम के लिए सिम कार्ड को सेलेक्ट करने का। तो हमारी Jio के सिम बाय डिफ़ॉल्ट सेट है क्योंकि हमारे फ़ोन में दूसरी सिम नहीं है, तो ये ज़रूर आप चेक करिए। अगर यहाँ पर कोई गलत सिम सेलेक्ट है जिसमें कि नेट नहीं है तो इस टाइप की प्रॉब्लम आपको आ सकती है। अब बैक आइए। अगर आपकी प्रॉब्लम अब ठीक नहीं होगी तो ऊपर सर्च सेटिंग्स पर क्लिक करिए। उसके बाद टाइप करिए रीसेट।
उसके बाद आएगा reset wifi mobile network and Bluetooth, इस पर क्लिक करिए। नीचे रीसेट सेटिंग्स पर क्लिक करिए। उसके बाद अपने फ़ोन का स्क्रीन लॉक एंटर करिए और आपकी नेटवर्क सेटिंग्स ये करने से रीसेट हो जाएगी, कोई आपका डेटा डिलीट नहीं होगा ये करने से। तो हमने पहले से कर लिया है तो बैक आएंगे, ऊपर कैंसिल पर क्लिक करिए, अपने फ़ोन को रीस्टार्ट करिए। उसके बाद आप चेक करिए, आपके फ़ोन में Jio Ka Net काम करने लग जाएगा। तो इस तरीके से इस प्रॉब्लम को ठीक करें। वीडियो पसंद आई वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।